नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं National Dastak। BJP के नेताओं के कारनामे बड़े-बड़े हैं। BJP के प्रदेश अध्यक्ष का नाम पेपर लीक मामले में सामने आया है और पुलिस पहुंच गई आधी रात को BJP प्रदेश अध्यक्ष को गिरफ्तार करने के लिए और पुलिस ने घसीटते हुए, मैं आपको जो तस्वीर दिखा रहा हूं, आप इन तस्वीरों को देखिए किस तरीके से पुलिस है घसीटते हुए BJP के प्रदेश अध्यक्ष को ले जा रही है। दैनिक भास्कर ने खबर छापी है। दैनिक भास्कर लिखता है, पेपर लीक केस में तेलंगाना BJP अध्यक्ष गिरफ्तार, बंदी संजय कुमार को आधी रात घर से उठा करके ले गई पुलिस, वारंगल कोर्ट में आज पेशी होनी है। आगे लिखता है दैनिक भास्कर, तेलंगाना में एसएससी बोर्ड का पर्चा लीक मामले में प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बंदी संजय को पुलिस ने मंगलवार आधी रात को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस करीमनगर स्थित उनके आवास पर पहुंची और उन्हें गाड़ी में बैठा करके ले गई। इस दौरान भाजपा समर्थकों और पुलिस के बीच टकराव की स्थिति भी बनी हुई है। ये जो खबर है इसलिए चर्चा में है क्योंकि नरेंद्र मोदी का तेलंगाना में दौरा था और दौरे से ठीक तीन दिन पहले ही तेलंगाना की पुलिस ने तेलंगाना के जो प्रदेश अध्यक्ष BJP के उनको गिरफ्तार कर लिया है। वहीं देखिए दैनिक भास्कर लिखता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 8 अप्रैल को तेलंगाना के दौरे पर रहेंगे। वे हैदराबाद में वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाएंगे। पीएम के आने से ठीक तीन दिन पहले बंदी संजय की गिरफ्तारी से तेलंगाना की राजनीतिक माहौल गर्म हो गया है। बता दें कि राज्य में इसी साल के आखिरी में चुनाव होना है और विधानसभा चुनाव जब होना है वहां पर लगातार राजनीतिक सरगर्मियां बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। लेकिन जिस तरीके से गिरफ्तारी हुई है, भारतीय जनता पार्टी आग बबूला है। जो पेपर लीक की बात कही जा रही है, पूरा मामला क्या है मैं आपको दैनिक भास्कर के हवाले से खबर बता रहा हूं। पुलिस के मुताबिक 4 अप्रैल को वारंगल में राज्य में सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट यानी एसएससी बोर्ड के हिंदी का एग्जाम शुरू होने के कुछ ही देर में पेपर लीक हो गया था। पूर्व जर्नलिस्ट और मौजूदा भाजपा कार्यकर्ता भूराम प्रशांत ने इस पेपर की तस्वीरें सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर दी। इस केस में मुख्य आरोपी का भाजपा से कनेक्शन होने के कारण पुलिस ने बंदी संजय कुमार को गिरफ्तार किया है। और जो संजय कुमार हैं, आरोपी हैं, वे कह रहे हैं कि बीआरएस से लगातार वे सवाल पूछ रहे हैं क्योंकि वहां पर तमाम समस्याएं लोगों को आ रही हैं, लेकिन पूरी तरीके से कानून व्यवस्था फेल होती हुई दिखाई दे रही है। बंदी संजय ने रात बारह बजकर छियालीस मिनट पर खुद को गिरफ्तार किए जाने का वीडियो ट्विटर पर शेयर करते हुए लिखा, बीआरएस में डर का माहौल है। पहले उन्होंने मुझे मीडिया को इंटरव्यू देने से रोका, और अब रात में मुझे गिरफ्तार किया है। मेरी गलती सिर्फ इतनी रही कि मैं बीआरएस सरकार से गलत कामों पर उनसे सवाल पूछने लगा। भले ही मैं जेल में रहूं, पर आप लोग बीआरएस से सवाल पूछना बंद मत करना। अब आप देख लीजिए किस तरीके से मामले को डाइवर्ट किया जा रहा है और वहीं बीआरएस, ये जो सरकार है तेलंगाना की, वो अलग ही कुछ कह रही है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का अपना अलग ही राग है और अलग तरीके से राग अलापने का काम यहाँ पर किया जा रहा है। मैं तमाम लोग रिएक्शंस आए हैं, मैं उन रिएक्शंस को आपको पढ़ के सुना देता हूं। नदीम जावेद ट्वीट करते हैं, वे लिखते हैं, भ्रष्टाचार चाहे राफेल सौदे में हो या फिर पेपर लीक में, भाजपाई कभी पीछे नहीं हटते। तेलंगाना BJP के अध्यक्ष पेपर लीक में गिरफ्तार हुए हैं। यह BJP के आचरण और संस्कार के हिसाब से कोई नई बात नहीं है। देश में भ्रष्टाचार मतलब भाजपा और भाजपा मतलब भ्रष्टाचार है। वहीं आम आदमी पार्टी के नेता नरेश बाल्यान दिल्ली से ट्वीट करते हैं, लिखते हैं, पेपर लीक केस में तेलंगाना BJP अध्यक्ष और तेलंगाना में BJP के मुख्यमंत्री उम्मीदवार माने जाने वाले बंदी संजय कुमार गिरफ्तार। सोचिए किस दर्जे के अपराधी हैं, जिस दिन सरकार से जाएंगे सारे कुकर्म बाहर निकलेंगे। मुख्यमंत्री उम्मीदवार ही पेपर लीक में अंदर जा रहा है। वहीं the wire Hindi लिखता है, हाई स्कूल हिंदी के कथित पेपर लीक मामले में तेलंगाना भाजपा अध्यक्ष गिरफ्तार कर लिए गए हैं। अब आप सोचिए किस तरीके से गिरफ्तारी हुई है यहाँ पर, और BJP अपना अलग ही राग अलापने का काम कर रही है। चौतरफा सन्नाटा है, मीडिया में इस खबर को ज़्यादा तवज्जो नहीं दिया जा रहा है, इस पर डिबेट नहीं करवाई जाएगी, क्योंकि जब पूरे मामले की निष्पक्ष तरीके से जांच होगी तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। किसको फायदा होगा, किसको नुकसान होगा, ये तो आने वाला वक्त और तमाम जांच एजेंसियां ही बताएंगी कि इसमें दोषी कौन है या ये फर्जी आरोप लगाए गए हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ये नहीं कह रही है कि पूरे मामले की न्यायिक तरीके से जांच करवाई जाए, पूरे मामले की सीबीआई से या तमाम एजेंसियों से जांच करवाई जाए। भारतीय जनता पार्टी बीआरएस पर अलग तरीके से आरोप लगाने का काम कर रही है। BJP का कहना है कि बीजे जो बीआरएस है, जो मेन सत्ता में है इस वक्त तेलंगाना में, दरअसल उनके गलत कामों को BJP के नेता लगातार उजागर करते रहे और इससे बीआरएस घबरा गई और इसीलिए BJP प्रदेश अध्यक्ष को गिरफ्तार करवा लिया गया, वो भी आधी रात को। अब आप सोचिए हमारे देश में चल क्या रहा है, हो क्या रहा है। पेपर लीक हो जा रहे हैं। जब पुलिस गिरफ्तार करने पहुंचती है आरोपी को, मैं दोषी नहीं कह रहा हूं, मैं आरोपी कह रहा हूं जो पुलिस कह रही है, तो भारतीय जनता पार्टी के नेता आग बबूला हो जाते हैं। और एक खबर सोशल मीडिया में इसीलिए लगातार चल रही है क्योंकि 8 तारीख यानी 8 अप्रैल को नरेंद्र मोदी का तेलंगाना में दौरा है और माना जा रहा है कि इसी साल वहां पर विधानसभा चुनाव होने हैं और भारतीय जनता पार्टी अपने ऊपर लगे आरोपों को अब बीआरएस पर मढ़ने का काम लगातार कर रही है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन पूरी वीडियो को लेकर के आपकी क्या प्रतिक्रिया है, क्या विचार है, आप लोग कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।